आपकी मनी का गाढ़ा होना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि दोस्तों अगर आपकी मनी गाढ़ी नहीं होगी तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो ये है कि आपकी रुकावट नहीं बन पाएगी। यानी आप जब भी अपनी जोज़ा अपनी बीवी के पास जाएंगे तो एक से डेढ़ मिनट के अंदर ही आप फारिग हो जाएंगे और ज़्यादा देर वहाँ टिक नहीं पाएंगे, जो कि आज के टाइम की सबसे बड़ी समस्या, सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। इसके अलावा दूसरी प्रॉब्लम ये है कि आपके अंदर जरासीम की कमी होने की वजह से आप अपनी बीवी को प्रेग्नेंट नहीं कर पाएंगे, उसको हामिला नहीं कर पाएंगे। और आज के टाइम में इससे भी बहुत सारे लोग परेशान हैं, जो लोग मुश्तजनी का शिकार हैं, हाथ का गलत इस्तेमाल ज़्यादा कर लिया है और इसकी वजह से आज उनकी ज़िंदगी शर्मसार बेकार हो चुकी है। बहुत जगह इलाज करा लिया लेकिन कोई फ़ायदा नहीं होता है। तो नुस्खा नोट कर लीजिए, मैं आपको एक ऐसा नुस्खा बताऊंगा जिसका इस्तेमाल करके आप इन समस्याओं को पूरी तरह से ठीक कर पाएंगे। मैं हूं मोहम्मद हुसैन और आप देख रहे हैं aryanhealthcare चैनल। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसको सब्सक्राइब करें और घंटे का बटन जरूर दबाएं, इससे हमारी आने वाली इसी तरह की और वीडियोस आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इसके लिए आपको कुछ चीज़ों की ज़रूरत होती है, जिसमें पहली चीज़ है तुख्मे सोलंगी, यानी सोलंगी के बीज, ये आपको लेना है 50 ग्राम। उसके बाद है तुख्मे कौच, यानी कौच के शुद्ध बीज, ये आपको लेने हैं 50 ग्राम। उसके बाद है सालम मिश्री, ये भी आपको लेनी है 50 ग्राम। उसके बाद है सालम पंजा, ये भी आपको लेना है 50 ग्राम। उसके बाद है मगज़ ज़िया पोता, ये आपको लेना है 50 ग्राम। ये मगज़ ज़िया पोता भी बहुत पावरफुल है और बहुत यूज़फुल है जरासीम को बढ़ाने के लिए। उसके बाद है musli safed, जो रुकावट को पैदा करती है, ये आपको लेनी है 50 ग्राम। ये अश्वगंधा है इसके अंदर, ये आपको लेना 50 ग्राम, ये इंतशार को पैदा करती है। और ईसब गोल आपको लेना है 100 ग्राम, जो आपकी मैदे की समस्याओं को पूरी तरह से ठीक करने का काम करती है। अब आपको करना ये है कि जितनी भी चीज़ें आपको बताई गई हैं वो सारी चीज़ें आप नोट करके मार्केट से, पंसार की दुकान से ले आएँ और उसके बाद आप इन सभी चीज़ों को पहले धूप में सुखा लें और फिर अलग-अलग इनका चूरन तैयार कर लें। जब चूरन आप बना लेंगे फिर आप इसमें ईसब गोल को मिक्स कर दें। अब अगर आप चाहें कुछ मिश्री मिलाकर आप इसको मीठा कर सकते हैं। उसके बाद आपको इसका इस्तेमाल सुबह और शाम करना है। आधा चम्मच सुबह खाइए नाश्ते से पहले हल्के गर्म दूध के साथ, और आधा चम्मच शाम को खाइए खाना खाने के बाद हल्के गर्म दूध के साथ। रेगुलर आपको इस दवाई का इस्तेमाल करना है। जब आप लगकर दवाई को खाएंगे तो फिर ये आपके अंदर जरासीम को बनाने का काम करेगा, आपकी मनी को बनाने का, बढ़ाने का और उसको गाढ़ा करने का काम करेगा, आपके अंदर रुकावट को पैदा करने का काम करेगा। जब आपके अंदर रुकावट पैदा होगी फिर आपकी टाइमिंग बढ़ेगी, आपका वक्त बढ़ेगा। जहां आप सही से 2-4 मिनट भी अपनी बीवी को नहीं दे पा रहे हैं, वहां पे आप बेड पर एक अच्छा परफॉर्मेंस कर पाएंगे और अपनी बीवी को पूरी तरह से संतुष्ट कर पाएंगे, प्रेग्नेंट कर पाएंगे। I hope दोस्तों वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।